वहीं सभी हैरान होकर प्रोजेक्टर की तरफ सबकी नजरें चली जाती हैं। दरसल लाइट जाने से सब जगें अंदेरा हो जाता है जिससे सबी अपनी अपनी जगें पेर ही रुख जाते हैं। एक तम से सबकी नजर प्रोजेक्टर पर जाती है। जहां माही और माहिर की कुछ तस्वीरें थी, दौनों एक दूसरे के बहुत करीब थे, एक फोटो में उस दिन पार्किंग की फोटो थी, जिसमें माही माहिर की बाहों में थी, दूसरी फोटो में माही और माहिर एक ही बैट पर थे, ये वो दिल्ली वाले फोटो थे, जब मा माहिर का पेर फर्स पर अटक जाता है जिससे दौनों बैट पर गिर जाते हैं तीसरी फोटो में माहिर के रूम से निकल रही थी ये फोटो देखकर सभी वहां खड़े शक्स एक तम से सारी लाइट्स ओन हो जाती हैं सब सौक्ट हो जाते हैं और मॉंटी सब के सामने आकर माह तूम चहरे के पीछे चुपा राज अरे मैं इतनी अच्छी नहीं है अरे ये इतनी अच्छी नहीं है जितना दिखाती है मैं यही सोचूं की बिना मुझे देखे एक तम से शादी के लिए हां कह देना मुझसे हमेशा दूर दूर रहना मेरे सामने और मेरे परिवार के साम उने इतनी सती सावित्री बनने का नाटक और पीट पीछे गुलचड़े उरा रही है और ये सोच रही थी किसी को कुछ पता नहीं चलेगा और तुम मुझे पागल बना कर मुझसे शादी करके अच्छी बन जाओगी सबकी नजरों में देखो इतनी मासूम लड़की है कि बि उस ही नहीं था जबसे उसने वो फोटो देखी थी वो बेजान सी खड़ी थी उसकी आँखों से आसू बहे जा रहे थे और उसे समालने वाला यहां कोई नहीं था मॉन्टी सब को देखते हुए कहता है आपको लग रहा होगा कि मुझे ये सब कैसे पता चला कहीं मुझे को कोई गलत फैमी नहीं हुई है मैंने इस लड़की के बारे में सब पता लगाया है इसका यहीं काम है ये लड़कों को फसा कर उनसे पैसे एटती है और बहुत ही बचलन लड़की है ये लड़की कितनी बड़ी चालवाज है इसका काम है अमीर लड़कों को फसाना और उनके सांत मजए करना मौन्टी रिशब के पास आकर कहता है। रिशब भाई आपको याद है जब हम पार्टी के लिए गये हुए थे तो माही सुभे गायब हो गई थी और हम परेशान हो गई थे और यह घर चली के गई थी बिना किसी को बताए क्यों क्योंकि कि ये माहिर सिंखानिया के कमरे में थी पूरी रात आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूं और किसी को कुछ पता ना चले इसलिए ये चुपचा वहां से चली गई थी पर मैंने इसे देख लिया था मुझे पहले से ही पहले नॉर्मल लगा सब कुछ मुझे लगा कि ये हो सकता है इसकी तवियत खराब हो इसलिए ये वहां से चली गई पर जब मुझे पता चला कि इसने तो कल रूम में कल रात रूम में होटल की रूम में चेक आउट ही नहीं किया है चेक इन ही नहीं किया था वो रूम में गई ही नहीं थी तो ये पूरी रात कहा थी तो म मुझे पता चला कि ये पूरी रात माहिर सिंगानिया की बाहों में थी और फिर दिल्ली में भी यही हुआ मैंने इसका पीछा किया तो ये फिर माहिर सिंगानिया के ही रूम में थी और ये दोनों काफी करीब थे दादा जी आपको नहीं लगता कि माहिर सिंगानिया इतना मामी दन दनाते हुए काफी गुस्से में माही के सामने आकर उसे एक जोरदार थपड लगा देती है तो माही जमीन पर गिर जाती है माही में तो जान ही नहीं बची थी वो सुन हो गई थी वो सुन हो चुकी थी उसे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था दिपिका जी कहती है, अरे मुझे तो पहले से ही इसके चाल चलन लक्षण ठीक नहीं लगे थे, पता नहीं कहां कहां मूं काला करती रहती है, वो तो आप लोगों की जिद की वज़े से हमने इसकी शादी आपके परिवार में करने का सोचा, वरना हम तो इसकी शादी किसी हो सकता है माही ऐसी ही हो तारा जल्दी से वहां सब वह सब देखकर वो सुने जा रही थी बहुत देर से तारा भागकर माही के पास आकर उसे गले लगाकर उसे समालते हुए कहती है लगा लिया आपने इल्जाम निकाल लिया अपनी भडास दिल की और जरा इसकी हालत तो किजिए इस मासूम पर मा आप तो इसे बच्पन से जानती है ना दिपिका जी चिला कर कहती है अरे कौन सा जादू किया है इस कलमुही ने तुझ पर कभी तुझे इसकी गलती निजर आती ही नहीं है ना जाने कहां कहां मुँ मारती फिरती है तारा गुस्से में कहती है बस ब माही के आसु थमने का नाम ही नहीं ले रहे थी वो बस बेजान सी खड़ी थी दिपिका जी कुस्से में माही को खीच कर बोलती है निकल जा यहां से तुझे तो डूब मरना चाहिए और धक्का मार देती है जिससे माही जमीन पर गिरने बाली होती है माही गिरने ही बाली होती है कि दो मजबूत हाथ उसे थाम लेते हैं जी हां यह माहिर सिंगानिया है जो इतनी देर से सबके एक्स्प्रेशन माही का रियक्ट ना करना सबके बदलते अंदाज देख रहा था उसे यह लग रहा था वो माहीर यह सूच रहा था कि अगर फैमिली ऐसी होती है तो अच्छा हुआ उसकी फैमिली नहीं है जिस लड़की को कुछ समय पहले लोग प्यार भरी नजरों से देख रहे थे अब उसकी नजरों में घिन है उन सभी की नजरों में घिन है माहीर माही को समालते हुए कहता है आप लोग इतने घटिया कैसे हो सकते हैं माही तुम ठीक तो हो ना वहीं देव वेदिक मोहित भी आकर कहते हैं माही तुमी चोट तो नहीं लगी ना माहीर सब को घूर कर देखता है तो किसी की कुछ और कहने की हिम्मत ही नहीं होती, तो कहां थे हम, बाकी मेरे वो बोलते ही, कोई कुछ नहीं बोलेगा, आपको जो कुछ भी बोलना है अभी बोल सकते हैं, अगर मैंने बोलना स्टार्ट किया, तो उसके बाद कोई नहीं बोल पाएगा, माहिर काफी गुसे मे था उसका ये रूब देख कर सभी डर गए थे सब अपना अपना सर जुका लेते हैं फिर माहिर अपने गार्ड को इसारह करके बुलाता है तो पूरे हॉल में ब्लैक कलर के कपड़ों में गार्ड ही गार्ड थे सब सोग一个 जाते हैं इतने गार्ड्स को वहां देखकर माहिर फिर लाइट आफ करवा देता है और फिर से स्क्रीन पर कुछ फोटो चलने लगती है जिसमें मॉन्टी अलग अलग लड़कियों के साथ काफी क्लोज है कुछ तस्वीरों में मॉन्टी ड्रग्स लेते दिख रहा है कुछ तस्वीरों में मॉन्टी के बहुत ही काले कारणामे हैं तो मॉन्टी सक्पका जाता है वो फोटो देखकर मॉन्टी के घरवाले काफी जादा हैरान होते हैं क्यूंकि मॉन्टी घरवालों के सामने हमेशा ए किया है ये था मॉंटी के दादा जी कुछ से बहुत जादा गुसा आता है उन्हीं नहीं पता था कि उनका एक पोता इतना जादा बिगडेल निकलीगा वो कुछ कहते इससे पहले ही माहिर की कड़क आवाज सबके कानों में पड़ती है हाँ तो क्या कहा था मॉंटी ने मेरे और माही के बीच रिष्टा है हाँ तो है रिष्टा इनसानियत का एक दिन मैंने इन्हें गिरने से बचाया था और एक दिन इन्होंने मेरी जान बचाई और मुझे एक्स्प्लेन करने की जरुद बिल्कुल भी नहीं है मैं किसी को भी एक्स्प्लेन नहीं करना चाता कि हमा को देखकर कहता है कि और रही बात इस लड़की की माहिर माहि का सब के सामने लाते हुए कहता है जो लड़की अपनी नजरें उठा कर बात नहीं कर सकती जो अपने लिए लड़ नहींसकती वोट को फसाएगी जो लड़की नशे में होने के बाद भी अपनी लिमिट्स में रहे वो लड़की चरित्रहीन है जो लड़की आँख बंद करके अपने परिवार पर दूसरों पर भरोसा कर ले वो लड़की चालवाज है वह भाई वह आप जैसा परिवार देखकर तो मैं हैरान हूँ कि जिस लड़की को आप बच्पन से जानते हैं उसके वो आपके सामने बड़ी हुई है आप उसको इतना ही जानते हैं कि आप उस पर बेबुनियाद इल्जाम लगा रहे हैं आप ही थी ना माहिर डिपिका जी की तरफ पॉइंट करते हुए कहता है जिसने कहा था कि ये हर जगे अ इतना मूम काला करवाती है तो कब देखा आपने इसे ये करते हैं हुए किसी दो दिन के आई लड़के की कहानी सुनकर अपनी बेटी जैसी लड़की से ये सब कहते हुए आपको जरा भी शरम नहीं आई आपको इतना ही जान पाया है माही जी को आप माही को मौंटी बीच म तू तो बहुत अच्छे से जानता है ना इसे आखिर इसके साथ मौंटी इतना ही कहता है कि माहिर अपनी बंदूग उसके मूं में घुसा देता है माहिर एक दम से अपनी बंदूग अपनी जेब में से निकाल कर मौंटी के मूं में घुसा देता है और कहता है और क्या बोला तू, आज तेरा आखरी दिन है यहां, इस धर्ती पर, वैसे भी तेरी ज़रुवत नहीं है यहां, वही सभी माहिर के गुष्षे से डर जाते हैं, माहिर काफी जादा गुष्षे में था, उसकी यहांके पूरी तरह लाल हो जुकी थी, माही को, माही तो डर कर तहरा के पीछे छिप जाती है दिपिका जी चिला कर कहती है बहुत हुआ तुम्हारी ये गुंडा गर्जी होगे तुम बहुत बड़े बिजनिसमेन पर तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं है इसके साथ माही के तरफ पॉइंट कर गे कहती है इसके साथ इसकी इतनी परवा क्यों बताओ जरा और क्या रिष्टा है तुम्हारा इसके साथ मॉंटी गलत है तू बताओ ना क्या कर रहे थे तुम दोनों एक रूम में बताओ हमें और गलत फैमी एक बार होती है बार बार नहीं हमें भी जरा बताओ हमें भी पता चले कि वहां क्या हो रहा था वहीं कबसे शांत खड़े देव वेदिक मोहित का गुस्सा उफान मार जाता है और देव का गुस्सा बहुत जादा बढ़ जाता है तो वो दिपिका जी पर अपने गार्ड से एक बंदूक लेकर तान कर कहता है ओ आंटी जी मैं बताता हूं क्या हुआ था तो दिपिका जी की जान हलक में आ जाती है देव वेदिक मोहित इतनी देज से ये सब होते हुए देख रहे थे उनका गुस्सा सातवे आसमान पर था माहिर गुस्से में सब को घूरते हुए माही का हाथ पकड़ कर मंडप में ले जाता है सब हैरान होकर देखने लगते हैं दोनों को और समझ ही नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है देव वेदिक मोहित तीनों के चहरे खिल जाते हैं तीनों हवा में फायर करते हैं आप सूच रहे होंगे एक दम से गन कहां से आ गई और अरे भाई हमारा हीरो माफिया है तो गन तो बनती है ना और सब के सामने बच्छ हमेशा खुश रखेगा माही पर कोई इलजाम लगेगा तो वो समझेगा कि कोई उस पर इलजाम लगा रहा है और हर दम उसका साथ देगा मरते दम तक फेरे लेते ही माहिर यही माही की मांग में फेरे पूरे हो जाते हैं उसके बाद माहिर माही की मांग भर देता है जिसे म महसूस करते ही माही की आँखों से आशू निकल जाता है माहिर की हाथ पर गिर जाता है माहिर के दिल में एक दर्द सा उठता है एक टीस सी उठती है क्योंकि ये सब उसकी ही वज़े से हो रहा था माहिर अपने मन में कहता है माही मैं तुम्हारी आँखों में अब कभी आशू पूरी हो जाती है अब हिलो दोस्तों अब मुझे ये बताये कि आपको ये शादी कैसी लगी कैसा लगा ये धमाका मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था तो मुझे जैसा ठीक लगा मैंने वैसा कर दिया है अब क्या महा ही इस शादी को मानेगी मतलब पूरी तरह होश में आते ही और क्या माही के मामा मामी शादी को मानेंगे और हमारी तारा है वो कैसी रियक्ट करेंगी इस सबसे अब मॉंटी क्या करेगा मतलब वो ऐसे हाथ से जाने देगा या क्या करेगा मेरे इसाब से तो उसकी कोई हालत नहीं बची है कुछ करनी की अब क्या होगा इस story में तो आप मुझे कमेंट में ज़रू बतायेगा और मैं सोच रही हूँ थोड़ा और एक दो twist all लाकर इस story को खत्म कर दूँगी पर थोड़े twist और बनते हैं कि इस story में आगे क्या होने वाला है क्या माहिर और माहिर ने शादी करतो ली है लेकिन माही है जो है वो इस शादी को स्वीकार कर पाईगी और कैसे एज़ेस्ट करेगी वो और देव वेदिक मोहित इन सब लोगों का और हमारे माहिर का पास्ट क्या है मैं सूच रही हूँ थोड़ा मैं माहिर का थोड़ा पास्ट ले आती हूं को वो कैसे अनाथ हुआ और ये सब चीजें तो अब देखते हैं मैं क्या करती हूं तो जल से जल आप कुछ एपिसोड मिल जाएगा आगे का तो मैं आपको बता दूँ कि मैं सिर्फ दो तीन एपिसोड और दूँगी उसके बाद इसकी एंडिंग कर हैं तो कैसा लगा आपको हमारे विलन मतलब मॉंटी का जवाब और हमारे माहिर जी का जवाब मतलब घमासान वाला जवाब एक शेड तो दूसरा सवासेर तो आपको कैसा लगा और माही माहिर की शादी कैसी लगी तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा थैंक यू फर अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर दीजेगा और अपने फ्रेंडों को भी बताइएगा कि आपको ये स्टोरी कैसे लगी थैंक यू